तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी सेटिंग दिखाने वाला हूँ कि वो सेटिंग अगर आप अपने Google में करोगे तो यहाँ पे जो गंदी चीजें होती है जो आपके बच्चे यहाँ पे सर्च कर रहे होंगे होते हैं, तो वहां पे अगर वो सर्च करने जाएंगे तो वहां पे नो रिजल्ट इस प्रकार से उनको जो रिजल्ट है वो यहाँ पे शो होने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं। तो दोस्तों, आपके बच्चे कुछ भी यहाँ पे अनाप शनाप सर्च करते हैं, पॉर्न वीडियो, पॉर्न फोटो जो है अगर सर्च करते होंगे और उनको आपको रोकना है, ठीक है, इसलिए वो जो ब्राउज़र इस्तेमाल करते हैं, कोई भी ब्राउज़र हो या फिर एम आई का ब्राउज़र हो या फिर क्रोम हो, तो ये क्रोम ब्राउज़र में मैं आपको यहाँ पे डेमो करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे हमारा क्रोम ब्राउज़र है, ठीक है, यहाँ पे Google है, तो आपको मैं यहाँ पे सर्च करके दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैंने कोई भी सेटिंग नहीं की है, तो मैं यहाँ पे पी पॉर्न जो फोटो होते हैं, ठीक है, इनको मैं यहाँ पे सर्च कर कर दिखाने वाला हूँ। तो पॉर्न फोटो इस प्रकार से हम सर्च करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, तो ये सर्च करने के बाद कुछ इस प्रकार से रिजल्ट यहाँ पे दिखा सकता है। ओके, इमेज में जाओगे तो वहाँ पे पॉर्न के जो जितने भी फोटोज़ है वो यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। तो आपको इनको ब्लॉक करना है, तो कैसे कर सकते हो, इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे Google खोल लेना है। ओके, ये Google डॉट कॉम जो है, यानी एड्रेस बार में आप Google डॉट कॉम इस प्रकार से करोगे और यहाँ पे Google में नीचे एक सेटिंग का ऑप्शन होता है, ठीक है, यहाँ पे सेटिंग। अभी कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं कि वो क्या करेंगे, यहाँ पे थ्री डॉट में जाएंगे और नीचे आएंगे सेटिंग में, ऐसा नहीं करना है। ये जो Google का होम पेज है ना, इस पर यानी ब्राउजर में ही ये जो Google है इसमें आपको सेटिंग में चले जाना है। ओके, और यहाँ पे सर्च सेटिंग नाम से एक टॉप में ऑप्शन होता है, ठीक है, सर्च सेटिंग पर क्लिक कीजिए। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पे इसका रिजल्ट जो है, सेटिंग जो है वो खुलने वाली है। तो यहाँ पे देखिए सेफ सर्च फिल्टर्स इस प्रकार से एक ऑप्शन होता है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट से ये शो एक्सप्लिट रिजल्ट इस प्रकार से होता है, तो आपको हाइड एक्सप्लिट रिजल्ट पे क्लिक करना है। ओके, ये वाली एक सेटिंग करनी है। और यहाँ पे वीडियो जो है, ठीक है, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट से auto play preview and on wifi and mobile network इस प्रकार से होता है, तो इसको आपको हटाकर क्या करना है, डू नॉट ऑटो प्ले पे क्लिक करना है। तो दो सेटिंग आपको करनी है, सेफ सर्च फिल्टर में हाइड एक्सप्लिट रिजल्ट पे क्लिक करना है और वीडियोज में do not display, do not auto play, और नीचे आना है आपको यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन मिलेगा। ओके, तो आपको खाली इस सेव पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए your preference have been saved, यानी हमारी जो सेटिंग है दोस्तों यहाँ पे सेव हो चुकी है। अब यहाँ पे हम फिर से पॉर्न फोटो को अगर सर्च करेंगे ना, तो यहाँ पे देखेंगे कैसा रिजल्ट यहाँ पे आ रहा है। तो पॉर्न फोटो इस प्रकार से मैं सर्च कर रहा हूँ, ओके, टाइप कर रहा हूँ पॉर्न फोटो इस प्रकार से मेरा टाइप हो जाएगा। और यहाँ पे मैं सर्च पे क्लिक करूंगा ना दोस्तों, तो कुछ इस प्रकार से, यानी your result, your search porn photo did not match any document, यानी कि पहले पे यहाँ पे कुछ रिजल्ट दिखा रहा था, लेकिन अब यहाँ पे कोई भी रिजल्ट नहीं दिखाएगा, यानी कि कोई भी पॉर्न हो या फिर ट्रिपल एक्स वीडियोज़ हो, अगर आपके बच्चे यहाँ पे सर्च करेंगे तो उनको यहाँ पे ये यहाँ पे सर्च नहीं होने वाला है, ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। खाली वो सेटिंग में जाकर फिर से अगर सेटिंग चेंज करते तो रिजल्ट आ सकता है, लेकिन उनको ये पता नहीं होना चाहिए, उनको ये पता नहीं करना है। तो इस प्रकार से आप दोस्तों, इस प्रकार से ये जो सेटिंग है, खाली आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है Google के, ओके, Google के सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे सर्च सेटिंग होती है और यहाँ पे हाइड एक्सप्लिट रिजल्ट और वीडियोस को do not auto play पे क्लिक कीजिए, सेव कीजिए, आपका ये जो सेटिंग है सेव हो जाएगी और आपको आपके बच्चे यहाँ पे आगे से कभी भी दोस्तों यहाँ पे कभी भी पॉर्न फोटो जो होते हैं, ठीक है, इसको सर्च नहीं करेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल की वीडियो देखने के लिए आइए जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो के नीचे जो लाल SUBSCRIBE का बटन है उस पर टैप कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। इस वीडियो से अगर आपको कोई भी हेल्प होती तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।